हेलो स्ट्रेंट्स आज हम लोग पढ़ने वाले हैं इंटर क्लास में मैक्सिमा एंड मिनिमा जो की बहुत ही इंपॉर्डेन टॉपिक है यह हम यह कह सकते हैं कि मैक्सिमा मिनिमा के एपलिकेशन यानि कहां पर हम maxima और minima का use कर सकते हैं वो आज जो है वो हम लोग यहां पर पढ़ेंगे तो सबसे पहले हम जो है वो question देखते हैं और उसके बाद हम उसको solve करते हैं तो question देखते हैं कि क्या है तो सबसे पहले हमने यह ध्यान रखना है कि जो भी यहां पर हमारे question होंगे उसमें हमको सबसे पहले पढ़ना है और यह देखना है कि कौन सी चीज maximum या minimum कही गई है यानि उच्चितम, अधिकतम, नियूंतम, कम से कम क्या चीज कही गई है वो हमारा क्या हो जाएगा function और फिर हम देखेंगे कि function में अगर एक से ज़्यादा variable है तो हमें एक ही variable में convert करना होगा और उसको convert करने के लिए या तो portion में कोई condition given होगी या तो फिर कोई condition हम जानते होगे तो जैसे यहां पर जो कहा गया है वो हम जो है वो पहले लिखते हैं तो यहां पर कहा गया है कि यह कोई है यानि शंकु है यह यह A, यह B और यह C इसकी जो तिर्यक उचाई है यानि जो हमारी यहां पर slant height है वो यहां पर given है तो given क्या है slant height यानि तिर्यक उचाई तिर्यक उचाई जो है वो given है जो चीज given होगी वो हमारी constant कहलाएगी तो यहां पर तिर्यक उचाई given है इसलिए L क्या हो गया constant अब यहां पर अधिक्तम नियूम्तम क्या कहा गया है तो question में कहा गया है कि इसका volume यानि आयतन क्या होगा अधिक्तम तो यहां पर हमारा function क्या हो गया volume of cone यानि श्रंकू का आयतन क्योंकि यह portion में क्या कहा गया है अधिक्तम तो formula क्या होता है इसे हमने equation first बना दिया तो अब यह function तो हमको मिल गया लेकिन इसमें r और h दो variable है तो हमारा क्या है किसी भी तरीके से एक variable में convert करना या तो r में या तो h में उसके बाद solve करेंगे तो इतना तो हमें पता चल गया तो हम चानते हैं कि यह क्या होती है radius of base यह height और यह हमारा क्या कहलाता है semi vertical angle यानि earth seals code तो यह हमने क्या मान लिया alpha मान लिया अब हमें change करने के लिए अब हमें एक condition portion में क्या given है L तो यह L concept हो गया हम जानते हैं क्या जानते है we know that दिखें यह triangle कैसा बनता है right angle triangle समकोर्थ दिखोज तो हम यहां से condition क्या जानते है L square equal H square plus R square यह phone के बारे में हम condition को जानते हैं तो L given है यह constant हो गया अब देखें जो हमारा function है यानि sun को कायतन उसमें R square है H है तो हम H की value यहां से निकाल सकते हैं यह R की देखें अगर यहां से H की value निकाली तो root में आएगी तो portion हमारा कठिर हो जाएगा तो हम यहां से R square की value calculate करेंगे तो R square की value कितनी होगी L square minus H square यह हम क्या करेंगे equation first में रख देंगे तो V equal कितना 1 by 3 pi R square की एगे L square minus H square और into H तो हमने क्या किया इसमें R square की value जो है वो put कर दी तो V equal 1 by 3 pi L square H minus H cube अब देखें H और L यहां पे दो चीजे आ रहे हैं तो L हमारा क्या है constant क्योंकि quotient में given था जो चीज question में given होगी वो constant कहलाएगी ठिक H variable है तो H के respect में differentiate करेंगे तो 1 by 3 pi L square H का कितना 1 और यहां H cube का कितना 3 H square again differentiate करेंगे तो 1 by 3 pi cancels तो यह आया minus 2 pi h ठिक तो हमने क्या किया जो हमें given था वो constant हो गया जो maximum या minimum कहा गया था वो हमारे लिए function हो गया function हमने लिख लिए अब function में एक से ज़्यादा variable है इसलिए जो given था और जो हम देखी यहां पर एक condition जो हम पहले से जानते है कि l is square equal क्या होता है h square plus r square तो इस condition का use किया चुकि l given है constant हो गया तो यहां से r square की value निका ली और जो volume होता है उसके formula में रख दी h में हमारा function बन गया क्योंकि l constant है हमने h के respect में a का differentiate किया और again differentiate किया ठिक अब हम आगे का portion solve करेंगे तो यहां तक सभी लोगों को अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा नहीं आया तो उसको पीछे करके फिर से समझ दीएगा अब हम आगे क्या करेंगे for maximum volume तो for maximum volume यानि volume के maximum होने के लिए dv upon dh equal 0 तो dv upon dh क्या था l square minus 3h square equal 0 तो यह तो 0 हो नहीं सकता है constant है bracket को 0 किया l square equal 3h square यहां से h की value निका दी तो कितनी हो गई l upon root 3 यह h की value निका दी add h equal l upon root 3 तो d2 v upon dh कितना आया था हमारा यह minus का 2 pi h तो यह minus 2 pi और h की value l upon root 3 यह सब तो constant है l क्या है हमारी slant height height तो always हमारी क्या रहेगी positive रहेगी तो यह पूरी value क्या हो गई less than 0 तो d2 v upon dh2 हमारा क्या हो गया less than 0 यानि function हमारा क्या हो गया maximum यानि b तो v h maximum इसका मतलब volume of cone h maximum यानि संकू का item जो है वो हमारा क्या हो गया अधिक्तम हो गया ठिक तो अधिक्तम हो गया ठिक यहां तक तो proof हो गया अब हमें यहां पर proof क्या करना है कि जो हमारा theta है ठिक जो हमारा theta क्या alpha जो हमारा earth series code है alpha यह हमको प्रूफ करना है 10 inverse root 3 यह हमें प्रूफ करना है तो इसको प्रूफ करने के लिए हम क्या करेंगे जो हमने condition लिखी थी क्या condition लिखी थी R square equal L square minus H square यही तो लिखा था तो यहां से हम क्या करेंगे जो L square की value थी L square की value कितनी आई 3 H square तो 3 H square minus H square तो R square की value हो गई 2 H square तो R square upon H square equal 2 R upon H equal root 2 अब देखें इस triangle से करें triangle ABC से तो tan alpha क्या होगा R upon H तो यह R upon H क्या होगा in triangle ABC तो यह कितना हो गया tan alpha equal R upon H और R upon H की value कितनी root 2 then alpha equal tan inverse root 2 यह हमारा proof हो गया तो complete question हमारा क्या था कि अगर हमें slant height given है किसी cone में तो फिर जो उसके cone का अगर item जो है यानि volume जो है वो maximum होगा तो फिर जो उसका semi vertical angle है यानि alpha वो tan inverse root 2 होगा यह हमें proof कर लिया बहुत जादा important question है कई बार board पर इच्छा में आ चुका है तो तरीका क्या है किस तरीके से question लगाया जाएगा वो मैंने आपको बताया आसा है कि आप सभी को जो है अभी तक यह कठिन लग रहा होगा लेकिन इस वीडियो को देखने के बाद आपको यह बहुत ही आसान लगेगा और question लगाने कि आप habit जो है वो डालेगे तो आसानी से आपको यह question जो है वो solve हो जाएगे एक question कंपसरी बोर्ड परिच्छा में हर साल पूछा जाता है मैक्सिमा मिनिमा का जरूर टिक थैंक्यू